दोस्तो अलादिन नाम तो सुनाओगा आप ये सिरियल जरूर देखते होंगे TV पर या किसल मीडिया बेब साइट पर यह कहीं आपको जरूर दिखता होगा तो आपकी दिल में जरूर खहलता होगे कि यह अलादिन था यह मैहल एक कलपना है यह अलादिन का चराख सच में था तो आज इसी के बारे में जानेंगे पूरे तथ्थे को टोलेंगे और पूरी काहनी को डीपली सम जानेंगे तो वीडियो स्टाट करने से पहले दोस्तों वीडियो को दोस्तों मैं आप सभी का स्वागत करता हूं यह मांटौन फैक्ट चैन वाले थे और उनका नाम था अलादिनियम उन्होंने अलादिन के अलावा और भी बहुत सारी कहानिया लिए जिनमें से सिंद्बा सेलर और अलीबाबा चालीश चोड़ जैसी और भी बहुत सारी अलवी कहानिया थी फिर इन कहानियों को लिखने के बाद उन्होंने एंथान को सुनाय था फिर एंटार्ण ने फिर 1001 नाइट में उस सटोरी को मेंशन किया गया था जिसमें अलिफ लैला के कहाणी में ना च्छूटी से स्टोडी थी अलादिन की तो दौस्तों कि तो कहा जाता है कि अलादिन का कहाानी सच है उसका चिलात सच में था ंची के तो यह जाते हैं तो दोस्तों ये कहानी पर काशतुबाता सन्द सतरे सो वो भी अंग्रेजी भासा में वो भी थाउजन वण नइट मि तो दोस्तों कहा जाता है जो अलादिनियम थे वो उनकी कलपना थी उन्हों नहींचे अपने कर्पना से कहानी लिखी ती जिसमें से सिंधबाद, दा सेलब, और अलीबाबा, चालीश चोर, अलादिन जैसी और बहुत सारी अर्विक कहानिया थी, इसके बारे में लोग कहते हैं कि यह सची कहानी है, तो दोस्तों बात करते हैं मेरे सर्च और रिसर्च कही साब से और मैं अपने अंदास से बताता हूँ, तो दोस्तों मैंने जिस तर्गी से उसको सर्च किया था उसको रिसर्च किया उस हिसाब से महज एक कहानी है और कुछ नहीं कि जो उसको लिखने वाले लेकर पूर्ट उन्होंने एक ही साथ इतनी सारी कहानिया लिखती है उनकी कल्पन मैं इसको अगर आगे जनरेशन में बेजेंगे तो इसे सबसे तो यह भी एक हकीकत हो सकती है बट नॉट इस नॉट मैच अट इन दिस ताम तो दोस्तों एक महज कल्पन अलादिन का चिराग तो दोस्तों कई सारे लोग कहते हैं कि जीन होते हैं तो आगे हम जीन के बारे मे में जबता हुँ मैं आग के सब्सक्राइब करना कि मैं जीन के बारे मेरी सर्ग करें के आपको मैं बनाए तो दोस्तों आप comment जरूर करना जिनके बारे में आपका क्या ख्याल है और मैं next time जरूर उसके बारे में detail में बात करूँगा और भी बहुत deeply से तो आज के लिए इतना ही फिर मिलता हूँ मैं अगले वीडियो में जैने